तो hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे गेल इंडिया लिमिटेड की और एक बोनस शेयर की भी, साथ ही गेल इंडिया लिमिटेड के बोनस को भी हम देखने वाले हैं। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करो उससे पहले अगर आप एक इंट्राडे ट्रेडर हो तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जहां पर आपको बैंक निफ्टी और निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलेगी, तो जाकर एक बार चेकआउट कर लेना। और the Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। गेल इंडिया लिमिटेड एक बेहतरीन शेयर है, 108 रुपीज़ के अराउंड तक की क्लोजिंग स्टॉक ने यहाँ पर दी है। 0.50 रुपीज़ के अराउंड अगर आप देखते हो तो स्टॉक में हमें अच्छे रिटर्न्स देखने को मिल जाते हैं 0.47% के बेसिस पे। साथ ही स्टॉक में अगर हम देखें तो पिछले फाइव डेज़ में स्टॉक ने काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन रिटर्न्स हमें दिए हैं। शेयर में आप देख सकते हो 2.15 रुपीज़ के अराउंड तक की एक स्टॉक में अच्छी बढ़त भी हमें देखने को मिलती है। यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे कुछ ट्रेड लाइंस मैंने बनाई थी, इस ट्रेड लाइन के बेसिस पे देखा जाए तो शेयर में एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न क्रिएट हुआ था। इस पैटर्न के बेसिस पे शेयर में एक ब्रेकआउट भी मिला। ब्रेकआउट के बाद आप देखोगे स्टॉक ऊपर की ओर जाता हुआ हमें नजर आ रहा है। यहाँ पर भी अगर मैं ट्रेड लाइन बनाता हूँ तो इस ट्रेड लाइन के बेसिस पे अगर देखें तो शेयर में इस लेवल पे, इस रेंज पे एक सपोर्ट देखने को हमें मिल सकता है। इस लेवल पे अगर ये स्टॉक सपोर्ट ले लेता है तो यहाँ से जो रैली आएगी काफ़ी बेहतरीन आ सकती है। ऑलरेडी स्टॉक में रिटर्न अच्छे हैं टू पॉइंट फिफ्टीन रुपीज़ के बेसिस पे। वही एक महीने में आप देख सकते हो स्टॉक ने क्या शानदार रिकवरी बताई है। यहाँ पर जो ये लेवल था, इस लेवल को जब से स्टॉक ने ब्रेक किया है रिटर्न तगड़े हैं। यहाँ पर भी अगर मैं ट्रेड लाइन बनाता हूँ तो इसके बाद भी स्टॉक में और बड़े रिटर्न हमें मिलने वाले हैं। ब्रेकआउट हमें ऑलरेडी मिल चुका है, जहाँ पर काफ़ी हद तक शेयर गिरता हुआ नजर आ रहा था, वही इस स्टॉक में बड़े रिटर्न्स हमें देखने को मिल रहे हैं। एक महीने की अगर मैं बात कर लूँ तो पिछले एक महीने में स्टॉक 1.65 रुपीज़ के अराउंड तक के रिटर्न दे चुका है। एक डबल बॉटम टाइप सीन यहाँ पर स्टॉक ने क्रिएट किया है। ब्रेकआउट हमें ऑलरेडी मिल चुका है, ऊपर गया, थोड़ा साइडवेज स्टॉक सस्टेन कर रहा है। यहाँ पर भी हमें ब्रेकआउट मिला है जहाँ से रिजेक्शन मिला था, और यहाँ से एक चीज़ क्लियर है कि स्टॉक में यहाँ से एक बेहतरीन रिटर्न हमें देखने को मिलेंगे। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं छः महीने में स्टॉक में दस रुपये दस पैसे तक की एक अच्छी बढ़त नज़र आती है। यहाँ पर देखा जाए तो कई सारे फ्लक्चुएशंस है, यहाँ पर भी फ्लक्चुएशंस देखने को मिले। उसके बाद स्टॉक एक प्रॉपर सेटअप के साथ ट्रेड करने लग गया। जैसे यहाँ पर मैं ट्रेड लाइन बनाऊँ तो इस ट्रेड लाइन को काफ़ी अच्छे तरीके से सपोर्ट दिया है। ऊपर से अगर ट्रेड लाइन बनाऊँ तो उस रिजेक्शन भी हमें मिले हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे स्टॉक में यहाँ से रिजेक्शन है, यहाँ से रिजेक्शन है, यहाँ से सपोर्ट है, यहाँ से सपोर्ट है, तो अपसाइड डाउन मोमेंटम यहाँ पर नज़र आ जाते हैं। तो पहले भी मैं एक चीज़ क्लियर कर चुका हूँ कि स्टॉक में ये ऊपर का लेवल ब्रेक होगा तो स्टॉक में शानदार रैली आएगी, और यहाँ पर वही चीज़ मैं आके आपके साथ डिस्कस करूँगा। तो यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, तो उससे पहले वॉल्यूम देख लेते हैं। वॉल्यूम आज कम है, काफ़ी लोगों ने शेयर को ना ख़रीदा ना बेचा। आज अगर देखें तो मार्केट काफ़ी हद तक गिरा है, और वही आप देखोगे तो स्टॉक्स में ज़्यादा गिरावट हमें नज़र नहीं आई।
शेयर में एस्टरडे की अगर बात कर ले तो 92 लाख के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू था, 59 लाख के अराउंड तक का कॉम्बिनेंट डिलीवरी था। और आज की बात कर ले तो 47 लाख के अराउंड तक का ही ट्रेड वैल्यू, यानी बिल्कुल आधा। यहाँ पर वॉल्यूम कम है बट अच्छी बात है क्योंकि बिकवाली ज़्यादा नहीं हो रही। यहाँ पर एक न्यूज़ है, O P A L, joint ventures of O N G C, GAIL and G S P C required natural gas for operating its own captive power plant. तो यहाँ पर जो ओपल यानी जो ओ पी ए एल है, जो जॉइंट वेंचर्स है, यानी इनकी ही एक कंपनी है और जो साथ में काम करता है, इन्वेस्टमेंट करते हैं ओ एन जी सी, गेल और जी एस पी सी की, तो यहाँ पर उसे रिक्वायर्ड है एक गैस की, इसका जो खुद का कैप्टिव पावर प्लांट है उसके लिए। तो उसके लिए यहाँ पर गेल ओ एन जी सी जैसी कंपनी से ये अपील कर सकता है इसके लिए। तो एक कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पर अगर देखें तो एच पी सी एल ने कॉन्ट्रैक्ट जीता है, तो एक चीज़ हमें नज़र आती है। और वही बात कर ले यहाँ पर, अ, टारगेट्स की, तो मोतीलाल ओसवाल की ओर से स्टॉक में 125 रुपीज़ का टारगेट गेल इंडिया लिमिटेड में दिया जा रहा है। गेल इंडिया लिमिटेड में एक बेहतरीन टारगेट दिया जा रहा है कई बड़ी कंपनीज की ओर से। अब मोतीलाल ओसवाल की ओर से बताया मैंने। अब बात करें अगर शेयर खान की भी, तो शेयर खान की ओर से आप देख सकते हो तो यहाँ पर 128 रुपीज़ का टारगेट दिया जा रहा है बाय करने के लिए इनकी ओर से कहा जा रहा है। मोतीलाल ओसवाल की ओर से भी वही टारगेट है। और जो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े हैं वो आंकड़े भी यहाँ पर बेहतरीन नज़र आ जाते हैं, जिसमें 97% लोग हैं जो स्टॉक में यहाँ पर बाय करने के लिए कह रहे हैं और 3% लोग ही है जो स्टॉक में यहाँ पर हमें कह रहे हैं कि आप इसमें सेल कर सकते हो। ज़्यादातर लोग पॉजिटिव है। अब बात कर लेते हैं बोनस की। तो कंपनी पहले अगर देखें 2017 के बाद कंटिन्यू बोनस दिए इसने 2019 तक, यहाँ पर 2017, 18, 19 में कंटिन्यू बोनस दिए। फिर 2020 और 21 की बात कर ले तो यहाँ पर कोविड का टाइम था, इस कारण से बोनस नहीं मिला, बट 2020 में बोनस दिया। 2023 में प्राइस कम है, बट शेयर अगर देखा जाए तो जाते जाते 150 150 तक चले जाता है या फिर 140 तक चले जाता है, तो कंपनी की ओर से बोनस का अनाउंसमेंट यहाँ पर हो सकता है। काफ़ी हद तक बड़े चांसेस लग रहे हैं कि हो सकता है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। लेवल्स इंपॉर्टेंट है, उन्हें हम डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर डे वन के टाइम फ्रेम पर हम देखते हैं कि स्टॉक में आखिर क्या चल रहा है। गेल इंडिया लिमिटेड में अगर हम देखें तो ऊपर से प्रॉपर रिजेक्शन हमें मिल रहे थे, हालांकि एक ब्रेकआउट हमें मिला था बट ब्रेकआउट फेल हो गया और उसके बाद काफ़ी बड़ा फॉल आया, बट यहाँ पर इंपॉर्टेंट सपोर्ट था जहाँ से सपोर्ट लेके फिर से ऊपर की ओर गया है। तो यहाँ पर आप देखोगे तो इसे हम कह सकते हैं एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न, ठीक है, जहाँ से स्टॉक में ऊपर से रिजेक्शन यहाँ पर हमें मिल रहे हैं, नीचे से स्टॉक में सपोर्ट हमें मिल रहे हैं। इसी के चलते आप देखोगे तो शेयर ब्रेकआउट के करीब है, ब्रेकआउट के नियर है। तो यहाँ पर अगर ऊपर की ओर शेयर ब्रेकआउट हमें दे देता है तो यहाँ से एक अच्छी रैली स्टॉक में आ सकती है। एक सौ बारह रुपये के अराउंड जो है शेयर है जा सकता है, या फिर एक सौ चौदह रुपये के अराउंड जा सकता है जहाँ से नीचे की ओर आया था। तो ये कुछ टारगेट भी हमें नज़र आने वाले हैं।
पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पर देखिए तो स्टॉक में यहाँ से कई बार रिजेक्शन है, आज भी रिजेक्शन मिला और आज ही ब्रेकआउट भी मिला। ब्रेकआउट के बाद स्टॉक यहाँ पर साइडवेज भी हो गया। यहाँ पर कल के दिन अगर देखें तो नीचे से सपोर्ट है, तो ऊपर ये ट्रेड लाइन ब्रेक होती है तो बिल्कुल ये ऊपर जो ट्रेड लाइन मैंने बताई जहाँ से स्टॉक में बड़े मोमेंटम आ सकता है, ये ट्रेड लाइन ब्रेक होने के चांसेस यहाँ से बढ़ जाते हैं। वही बात कर लें वन आवर के टाइम फ्रेम पर, तो पहले एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न बना था, उसके बाद शेयर में एक ब्रेकआउट मिला था, ब्रेकआउट के बाद स्टॉक अगेन ऊपर गया, एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न अगेन बना, फिर ब्रेकआउट मिला, ब्रेकआउट के बाद स्टॉक ने सस्टेन किया और फिर अगेन ऊपर की ओर जा रहा है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और ऊपर की ओर ए रेंज ब्रेक हो जाती है, एक सौ आठ रुपये के अराउंड का लेवल ब्रेक हो जाता है तो शेयर में और एक बड़ी बढ़त हमें देखने को मिल सकती है। और वही एक बात कर ले वन वीक के टाइम फ्रेम पर, तो ऑलरेडी यहाँ पर आप देखोगे तो इस पॉइंट पे अभी भी ये शेयर रुका हुआ है। ये पॉइंट अगर ब्रेक हो गया तो शेयर में काफ़ी बड़े मोमेंटम इसका वेट कर रहे हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो वन मंथ के टाइम फ्रेम पर शेयर में यहाँ से गिरावट थी, यहाँ से सपोर्ट, यहाँ से गिरावट, यहाँ से सपोर्ट, एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न स्टॉक ने यहाँ पर क्रिएट किया था। उसके बाद स्टॉक में एक प्रॉपर ब्रेकआउट मिला और ब्रेकआउट के बाद जो ये शेयर है सीधा 140 के अराउंड भी जा सकता है। सो, यहाँ पर गेल की बात कर ली, अब बात करते हैं एक बोनस स्टॉक की जिसका नाम है Roto pump limited. Compressor and pumps बनाने वाली कंपनी है। 775.60 रुपीज़ के अराउंड तक की स्टॉक की क्लोजिंग है। 10.60 रुपीज़ के अराउंड अगर आप देखते हो तो शेयर हमें नेगेटिव रिटर्न्स देता हुआ नजर आया 1.36% के बेसिस पे। कंपनी की ओर से दिया जा रहा है वन एस टू वन का बोनस। सात जुलाई 2023 से पहले बाय करना होगा, तभी आपको इसका फायदा होगा क्योंकि एक्स बोनस डेट है। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और कोई भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इन शेयर्स का एनालिसिस कर लेना। Thank you.